नमस्कार, Laxmi Narayan Jyotish Kendra में आप सभी का स्वागत। मैं आचार्य पी शुक्ला आज फिर उपस्थित हुआ हूँ हस्त रेखा में देवगुरु बृहस्पति से संबंधित कुछ चीजें बताने के लिए। गुरु ज्योतिष में अगर कहा जाए, गुरु बेहद महत्वपूर्ण ग्रह है। गुरु अगर कहा जाए ज्ञान को दिखाता है। गुरु अगर कहा जाए कहीं ना कहीं व्यक्ति को गुरु का सुख नहीं मिलता उनको जिनका गुरु खराब हो, मित्रों का सहयोग नहीं मिलता, लीवर की दिक्कत दिखाता है गुरु, किडनी से संबंधित, कोलेस्ट्रॉल से संबंधित, शुगर से संबंधित समस्याओं को भी कहीं ना कहीं गुरु इंगित करता है या दिखाता है। अगर मान लीजिए आपका गुरु बहुत खराब है, या कह लीजिए कि ऐसे ग्रह से संबंध बना रखा है जन्म कुंडली में जो कि कुपित है, तो कहीं ना कहीं कहा जाएगा 18 साल, 20 साल, 25 साल, 29 साल या 33 साल में व्यक्ति का, जहाँ पर लोग शिखा रखते हैं, इस जगह पे चोटी जहाँ रखी जाती है, वहाँ के बाल झड़ने लगते हैं अगर गुरु खराब होगा तो। अगर गुरु पीड़ित होगा तो, कुपित होगा तो। अगर गुरु अच्छा है, गुरु से बनने वाले राजयोग लंबे समय तक चलते हैं। राहु है, शनि है, केतु है, ये कुछ कुछ क्षणों के लिए, बहुत सारे लोग आपने देखे होंगे कि समय के अनुसार अचानक से जो उन्होंने तरक्की की फिर गिर गए, गुमनामी में चले गए, वो कहीं ना कहीं राहु केतु शनि के कारण है। और बहुत सारे ऐसे लोग आप देख रहे होंगे जिनका कह लिए कि राजयोग एक समानता चलता जा रहा है, ये गुरु देता है। गुरु अगर खराब होगा तो पाचन तंत्र पे असर पड़ेगा। गुरु अगर खराब है तो मोटापा बढ़ाएगा, चर्बी बढ़ाएगा, मांसपेशियाँ कमजोर करेगा अगर गुरु खराब है तो। संतान उत्पत्ति में भी कहीं ना कहीं गुरु अगर पीड़ित है तो संतान उत्पत्ति में भी दिक्कत देगा, संतान से संबंधित सुखों में ये कमी करेगा अगर गुरु पीड़ित है तो। गुरु का अगर प्रभाव कहा जाए, गुरु का प्रभाव, देखिए एक चीज समझिए, हर ग्रह का प्रभाव हमारे मस्तिष्क पे पड़ता है, जो ग्रंथियाँ होती हैं सर में। और अगर गुरु की मैं बात करूँ, ग्लोबल पैलोडिस्म नामक जो है एक ग्रंथि है जिसका प्रभाव अगर कहा जाए हमारे मस्तिष्क पे पड़ता है या गुरु खराब होता है तो ग्रंथि पे असर डालता है। गुरु से संबंधित कुछ चीजें मैं आपको बताऊँगा, केवल गुरु से संबंधित, ठीक है, ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। शुरुआत पहले भी मैं बता चुका हूँ, ठीक है, इसके बारे में, इस बिंदु के बारे में।
ये मैं हमेशा कहता हूं ये सफलता है, ये कार्यों में सफलता को दिखाती है, भाग्य की बढ़ोतरी को दिखाती है ये रेखा। जीवन में सामान्यता अगर कहा जाए, सामान्य धन को दिखाती है, जीव संतान प्राप्ति से संबंधित चीजों को भी दिखाती है। अगर एक रेखा है और संतान नहीं है, मान लीजिए संतान होगी, निश्चिंत रहिए संतान होगी, भले लेट हो, एक अलग हो गया, संतान होगी। अगर यहां पर दो रेखाएं हैं, बेहद भाग्यशाली, मकान का ऐसे लोगों को सुख मिलता है, मकान के सुखों को भी ये दिखाती है। अगर इस जगह पे दो रेखाएं हैं, ऐसे में कहा जाएगा व्यक्ति जिस भी क्षेत्र में काम करेगा उस क्षेत्र में व्यक्ति सफल होगा, चाहे व्यवसाय हो चाहे नौकरी हो, किसी भी क्षेत्र में हो, उस क्षेत्र में व्यक्ति जो है सफल होगा। अब देखिए, जैसे आपकी ये रेखा है मान लीजिए, ठीक है, अगर ये रेखा ये कट रही है, इस रेखा पे कट लग रहा है, तो ये कहा जाएगा व्यक्ति को संतान के सुखों में ये कमी करेगा, तय है। ये 90% वाली बात नहीं, कारण कुछ भी हो सकता है। ये कहीं ना कहीं संतान से संबंधित सुखों में ये कमी करेगा, कार्यक्षेत्र में अवरोध देगा, ये कार्यों में फ्लक्चुएशन जिसे कहा जाता है, इसके कारण ऐसे लोगों को अपनी सोच बदलना चाहिए। ऐसे लोगों को बहुत ज्यादा किसी पे भरोसा, देखिए दो, इसमें भी अगर कहा जाए दो तरीके की सोच निकल के आती है। ऐसे लोग अगर कहा जाए बहुत ज्यादा किसी के ऊपर डिपेंड हो जाएंगे, बहुत ज्यादा उससे उम्मीद करेंगे, और वही दूसरा नेचर अगर कहा जाए तो हर चीज में शक, हर चीज में शक। कहीं ना कहीं ऐसे लोगों को दूसरों के ऊपर डिपेंड नहीं होना चाहिए। ऐसे लोगों को खुद मेहनत करके, ठीक है, भले आप मेहनत करें लेकिन उसके बाद जो है दूसरे के ऊपर डिपेंड रहे, वो एक अलग हो गया। तो अपनी चीज़ों को ही बदलना चाहिए। ऐसे लोगों को उधार नहीं देना चाहिए। उधार देते हैं तो मान के चलिए वो पैसा नहीं मिलेगा, तय है नहीं मिलना। मान लीजिए आपने 10 बार किसी को उधार दिया तो 8 से 9 बार, एक बार कहीं हो सकता है किसी ग्रह के कारण मिल जाए, लेकिन गुरु पे अगर कहें क्रॉस का साइन होता है तो पैसा वापस नहीं मिलता है। शुगर की बीमारी को दिखाता है। ऐसे लोगों को नशा, शराब, मदिरापान नहीं करना चाहिए, नहीं तो किडनी पे असर पड़ता है। ठीक है, बहुत सोच समझ के, जो देखिए मानेंगे तो है नहीं मेरे कहने से, लेकिन कम जरूर कर दीजिएगा अगर लेते हैं तो। ये कहीं ना कहीं लीवर पे भी असर डालता है। खान पान का ध्यान रखिए, पेट अपना दुरुस्त रखिए, योगा इत्यादि चीज़ें करते रहिए। ये अक्सर प्रश्न आता है कि इस जगह पे तिल हो, उसका क्या मतलब है। देखिए, अगर गुरु के क्षेत्र पे तिल है, ये सामाजिक जो परंपराएं होती हैं, ये परंपराओं पे बहुत ज्यादा भरोसा ऐसे लोग नहीं करते हैं। ये सामाजिक प्रतिष्ठा में ये कमी को भी दिखाता है, सामाजिक प्रतिष्ठा में कमी को भी दिखाता है। जीवन में ऐसे लोगों को धोखे कई मिलते हैं और कम से कम जो है 2 से 3 बार हाइट पे पहुंचते हैं फिर गिरते हैं, हाइट पे पहुंचते हैं फिर गिरते हैं, लेकिन हाइट पे पहुंचते तो हैं।
ये है, आपको जो ऊंचाई तक पहुंचाएगा फिर गिराएगा। कहीं ना कहीं ये कहा जाता है कि व्यक्ति को गंभीर समस्याओं को भी दिखाता है, गंभीर समस्याओं को। ऐसे लोगों को 12 वर्ष की आयु, 28 वर्ष की आयु, 42 वर्ष की आयु, 47 वर्ष की आयु और सत्तावन वर्ष की आयु में थोड़ा सा सावधानी अपने स्वास्थ्य और काम के प्रति ऐसे लोगों को विशेषकर रखनी चाहिए। अगर इस जगह पे तिल का निशान बन रहा है तो। तीसरा बिंदु, अगर यहां पर क्रॉस हो, अगर गुरु के क्षेत्र पे क्रॉस हो तो ये कहा जाएगा घर परिवार में और बनना शुरू होने, होने लग गया, ठीक है, घर परिवार में मांगलिक काम होने वाला है। विवाह से संबंधित सुखों को दिखाता है। बच्चियों से मैं खासकर कहूंगा, लड़कियों से मैं कहूंगा, अगर उनके उल्टे हाथ में, क्योंकि कोई भी वीडियो मेरा जो है उल्टे हाथ में महिलाएं देखें, पुरुष अपने सीधे हाथ में, जहां अगर जरूरत पड़ेगी मैं खुद बोल दूंगा। अगर लड़कियों के क्रॉस उल्टे हाथ में है तो ये कहा जाएगा जी, विवाह के उपरांत कहीं ना कहीं भाग्योदय को भी दिखाता है। प्रेम विवाह से संबंधित संकेत भी ये देता है। संकेत मैं क्यों कह रहा हूं, कुछ और भी चीजें होती हैं प्रेम विवाह से संबंधित चीजों को देखने के लिए, उसमें से ये अहम है। अब मान लीजिए राहु का क्षेत्र खराब है और सूर्य पे अगर कहा जाए रेखाएं या दो तीन रेखाएं जो है यौ का मतलब कई चीजें ऐसी हैं जो देखने के बाद कि ये ठीक है प्रेम विवाह होगा, लेकिन ये भी एक महत्वपूर्ण संकेत है प्रेम विवाह से संबंधित। विदेश में यात्रा, विदेश यात्रा, विदेश से संबंधित तरक्की को दिखाता है। नौकरी में सफलता, और खासकर उन लोगों के लिए जो सरकारी नौकरी में या सरकारी धन कमाना चाह रहे हैं उनके लिए बेहद अच्छे संकेत हैं अगर इस जगह पे क्रॉस का साइन हो। नक्षत्र, देखिए नक्षत्र का साइन अगर कहा जाए तो छह रेखाओं से बनने वाला चिन्ह जो है वो नक्षत्र कहलाता है। जब ऐसे करके एक दो तीन चार पांच छह, छह रेखाएं हैं, ये महत्वाकांक्षा ऐसे लोगों की बहुत ऊंची होती है। अच्छा है, ऐसे लोग धार्मिक होते हैं, ऐसे लोग दा-, दान पुण्य इत्यादि चीजें करते हैं, धर्म कर्म में बढ़ चढ़ के हिस्सा लेते हैं। जीवन की शुरुआत थोड़ा सा जो है टिपिकल होती है, संघर्षमय होती है। परिवार की जिम्मेदारियां ऐसे लोग कम उम्र में उठा लेते हैं। कहते नहीं है कि पारिवारिक कुछ ना कुछ ऐसा हुआ कि कम उम्र में परिवार की जिम्मेदारियां उठाना पड़ा। जीवन में बड़ा सादगी ऐसे लोग रखते हैं, बड़ा साधारण जीवन ऐसे लोगों का होगा, बहुत ज़्यादा चटक पटक नहीं, बहुत ज़्यादा लाव लश्कर नहीं, जो भी है मैं हूँ और मैं ऐसा ही हूँ, ऐसे लोग ऐसा कहते हैं। अच्छा है, धार्मिकता को दिखाता है। गलत करने से ऐसे लोग डरते हैं। अगर यहाँ पर नक्षत्र का साइन है तो देखिएगा, हाथों में देखिएगा, आपको अंदाजा लगेगा।
अगर यहां पर जालनुमा आकृति है, जाल तो मैंने बहुत बना दिया, अगर ये दो चार भी है तो ये कहा जाएगा ये अशुभ है, ये कहा जाएगा शारीरिक ऊर्जा में ये कमी को दिखाता है। 12 वर्ष की आयु के अंदर बच्चे को कष्ट देता है, ये 12 साल के अंदर जो है बच्चे को कष्ट देता है। संतान के सुखों में ये कमी करता है और खासकर महिलाओं के अगर हाथ में है तो संतान में लेट मत करिएगा, प्लानिंग मत करिएगा। अगर लेट हो चुका है तो डॉक्टर को जरूर दिखाइए, ये संतान से संबंधित चीज़ों में सुखों में ये कमी करेगा। व्यर्थ के कामों में ऐसे लोग अपना समय निकालते हैं, बेवजह के काम, अपना काम छोड़ के दुनिया के काम कर डालेंगे, अपना काम छोड़ के बेवजह के काम। ये हो गया बॉक्स। देखिए गुरु पे अगर बॉक्स हो, ऐसे लोग धन अच्छी मात्रा में जीवन में आता है, सभी कार्यों में सिद्धि प्राप्त करते हैं, चाहे वो किसी भी क्षेत्र में हो, नौकरी में हो, व्यवसाय में हो, कहीं ना कहीं सफलता को दिखाता है। कर्ज चढ़ेगा तो कर्ज उतर जाएगा, तय मान के चलिए। अगर ये बॉक्स पूरा बधा है, खुला है तो सब निकल जाएगा। अगर ये खुला है तो ये समझ लीजिए कि आपका पैसा निकलने वाला है। पहले बधा था तो धन आ रहा था, धीरे धीरे खुलने लगा तो धन जाने लगा। ये तय वाली बात है, 90% वाली बात नहीं, 100% वाली बात है। ये प्रसिद्धि के योग को दिखाता है। ऐसे लोग प्रसिद्ध होते हैं। ऐसे लोग अगर कहा जाए 23 साल, 28 साल, 29 साल, 36 साल, 43 साल, 56 साल की वर्ष की आयु में विशेष सफलता पाते हैं। जिस स्थान पे, मतलब गुरु के स्थान पे अगर बॉक्स बने और साफ-साफ बने या फिर बनना स्टार्ट कर दे, ठीक है, बनना स्टार्ट कर दे मतलब हल्का हल्का जो है ये बन रहा है, तो हल्का हल्का जब बन रहा है तो इतना उसका प्रभाव नहीं पड़ेगा, लेकिन जब बन जाएगा तो उसका प्रभाव अचानक से पड़ेगा। अगर आपका बॉक्स बना है और ये खुलने लग गया तो ये कहा जाएगा कि आने वाले समय में व्यक्ति के लिए धन से संबंधित चीजों में नुकसान होना तय है, तय है। ट्रायंगल अगर है राजनीति में, पॉलिटिक्स में, सरकारी नौकरी में, सरकारी धन में आपका सहायक है। जो लोग बच्चे सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे हैं, अच्छा है, एक संकेत है ये। ये एक बहुत बड़ा संकेत है कि कहीं ना कहीं व्यक्ति को सरकारी तंत्र का लाभ मिलेगा। ऐसे लोग अगर कहा जाए विवाह के उपरांत जो है या किसी महिला के कारण जीवन में सफल होते हैं या उनका भाग्य खुलता है, विवाह के बाद या किसी महिला के कारण व्यक्ति का भाग्योदय होता है। भवन और वाहन, मतलब घर का सुख और वाहन का सुख, दोनों ही ऐसे लोगों को मिलता है। ये दोनों के सुखों को दिखाता है। बस एक चीज है, ऐसे लोगों की संतान अगर कहा जाए उनसे दूर रहती है।
कारण कुछ भी हो सकता है। आप यहाँ पर हैं, बच्चा विदेश में है और वहीं जाके स्थायी हो गया। आप यहाँ पर हैं, बच्चा जो है देश में कहीं जाके स्थायी हो गया। कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ ऐसा होता है जिसके कारण जो है जातक को संतान का सुख में कमी आती है। एक चीज़ और मैं बता के ही जाता हूँ, देखिए अगर गुरु का हिस्सा सामान्य उठा है उसके बाद बना है तो मान के चले जो है बच्चा आपसे दूर रहेगा, जो भी बच्चा है आपका जो है घर से दूर रहेगा। एक बात, अगर गुरु का हिस्सा बहुत ज़्यादा उठा है उसके बाद बना है तो ये कहा जाएगा कि बच्चे को लेके मतभेद या मनभेद, ठीक, और खासकर विवाह के उपरांत जो है ये दिखाता है। अगर इसमें जो है जीवन रेखा से एक रेखा ये आपके ट्रायंगल के बीच से चली जाए तो ये कहा जाएगा कि बच्चे के स्वास्थ्य से संबंधित कोई ना कोई समस्या होगी और जिसमें बच्चे को काफ़ी भारी कष्ट मिलेगा स्वास्थ्य से संबंधित। ये भी अगर कहा जाए तो स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से बच्चे के लिए अच्छा नहीं है। देखिए इस तरीके से देखा जाता है, जैसे मैंने आपको ट्रायंगल बताया तो ट्रायंगल के ये ये फ़ायदे हैं, ये ये नुकसान हैं। जैसे मैंने कई चीज़ों में बताया आपको जो है, जैसे अभी कुछ देर पहले बताया था सरकारी नौकरी के लिए। अब सरकारी नौकरी के लिए अगर ट्रायंगल है तो ये संकेत है कि जातक को सरकारी नौकरी में सफलता मिलती हुई दिखाई दे रही है। उसके अलावा भी और भी कुछ बिंदु अगर बन गए तो तय है कि सफलता मिलेगी। अगर यहाँ पर ट्रायंगल है तो मान के चलें जो है 80% व्यक्ति को सफलता का ये दिखा दे रहा है, 80%। गुरु एक ऐसा ग्रह है सूर्य और चंद्रमा के साथ जो व्यक्ति के जीवन में स्थायित्व देता है, स्थायी बनाता है व्यक्ति को। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर अन्य लोगों तक पहुंचा दीजिएगा। अगर कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में नीचे डाल दीजिएगा। अगर किसी बिंदु पे अगर कोई वीडियो आप देखना चाह रहे हैं तो वो भी लिखिएगा। अब आने वाले समय पे आप लोग जो लिखेंगे उससे संबंधित वीडियो मैं बना के भी डालूंगा। परमात्मा आप सभी को स्वस्थ रखे, सुरक्षित रखे। अभी के लिए बस इतना ही। नमस्कार।